Hey everyone, welcome in Soni educational coaching centre. Today we are doing prepositions. सबसे पहले जब भी हम कोई टॉपिक पढ़ते हैं ना, उसमें जो हमारी हेडिंग होती है ना, उसको देखते हैं preposition. It means, pre means होता है पहले और पोजीशन मीन होता है स्थान, जो अपना स्थान पहले लेता है। किससे? नाउन और प्रोनाउन से। कि प्रीपोजिशन एक ऐसा वर्ड होता है कि नाउन या प्रोनाउन का आपस में किसी भी चीज़ से क्या रिलेशन है, इसको शो करने के लिए हम यूज़ करते हैं प्रेपोजिशन का। प्रेपोजिशन जैसे कि आपको नाम से पता लग गया कि कब आती है, नाउन या प्रोनाउन से पहले आती है। सबसे पहले हम जो पहली प्रेपोजिशन है वो पढ़ रहे हैं हम एट। एट का हम यूज़ करते हैं किसी भी पर्टिकुलर टाइम के लिए, जैसे एट डन, सुबह का टाइम हो, at morning, at six o'clock, जो हमारा फिक्स टाइम होता है पर्टिकुलर, उसके लिए हम यूज़ करते हैं एट का। दूसरा यूज़ होता है इसका एज के लिए, जैसे एट सिक्सटीन या at the age of sixteen. Third use होता है कोई भी फिक्स प्लेस होता है, जैसे आपको रेलवे स्टेशन पे जाना है तो वहाँ पे आप ना तो ऑन जाते हो ना इन जाते हो, एट द रेलवे स्टेशन बोला जाता है। फिर फिक्स प्लेस के लिए आता है, जैसे आपको टीचर ने बोला लुक एट द बोर्ड, आपको कभी भी टीचर ये नहीं कहता लुक ऑन द बोर्ड या look in the board. Teacher हमेशा आपको बोलता है look at the board, board की तरफ देखो। तो वो बोर्ड क्या है, वो हमारा क्या है, फिक्स्ड प्लेस है, उसके लिए हमने किसका यूज किया है, एट का यूज किया है। इसके बाद आता है हमारा ऑन। ऑन का यूज होता है कोई भी हमारी फिक्स्ड डेट होती है या डे होता है, जैसे ऑन मंडे या ऑन फोर्थ जुलाई, इस तरीके से हम यूज करते हैं ऑन का। इसके बाद आता है ऑन का यूज किया जाता है किसी भी सरफेस को शो करने के लिए, लाइक दिस, ये पेन है और मेरे हाथ के ऊपर है। जब कोई चीज़ किसी दूसरी चीज़ को टच कर रही है बिल्कुल पास में, तब हम किसका यूज़ करते हैं, ऑन का। तो अगर अब आप देखते मैंने जो पेन अपने हाथ पे रखा हुआ है तो मैं क्या एग्जांपल देती, the pen is on my hand, तब मैं किसका यूज़ करती, ऑन का, या फिर the book is on the table. इसके बाद ऑन का यूज आता है किसी भी चीज़ को, जैसे डिवाइस होती है या हमारी मशीन्स होती हैं उनको शो करने के लिए, जैसे आप फ़ोन का यूज़ कर रहे हो, ही इज़ ऑन मोबाइल, क्या वो फ़ोन के ऊपर खड़ा है? नहीं, वो मोबाइल को यूज़ कर रहा है, तब हम किसका यूज़ करते हैं, ऑन का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है he is solving the sum on calculator, क्या वो कैलकुलेटर के ऊपर खड़ा है? नहीं, ऑन का मतलब होता है जब कोई भी डिवाइस या मशीन को हम यूज़ करते हैं तब हम यूज़ करते हैं ऑन का।
इसके बाद नंबर फोर यूज होता है उनका जो हमारे बॉडी पार्ट्स होते हैं उनको शो करने के लिए। Like this, my mother kissed me on my forehead, मेरी माँ ने मुझे मेरे माथे पर किस किया। तो इस तरीके से बॉडी पार्ट को शो करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, ऑन का। और नंबर फाइव इसका यूज होता है किसी भी चीज़ की स्टेट्स दिखाने के लिए, मीन्स कि उसकी स्थिति क्या है। आपको बहुत अच्छे से पता है कि जब हमारी समर सीजन आता है तो हमें मैंगो बहुत अच्छे लगते हैं और मैंगो की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इस टाइम में जब आपकी सर्दियां हैं तो आपको जो ऑरेंज है उनकी डिमांड्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो इस तरीके से किसी भी चीज़ की जो स्टेट्स होती है, स्थिति होती है, उसको शो करने के लिए हम यूज़ करते हैं ऑन का। Like this, the juice is on demand. फिर आता है आपका ऑन टू। अब ऑन मैंने ऊपर और टू मीन से, ऑन और टू दोनों को मिलाकर बना है आपका ऑन टू। ये किसके लिए शो होता है? ये आपको मोमेंट शो करने के लिए किया जाता है। जैसे कि move the books on to the shelf. आपकी किताबें अपने आप तो चल के अलमीरा में जाएंगी नहीं, जब आप उनको किताबों को उठा के रखोगे अलमीरा के अंदर, सेल्फ के अंदर, तो आप किसका यूज करोगे? ऑन टू का। अब आपको छत पे चढ़ना है, she climb on to the roof, वो छत पे गई तो कैसे गई? कूद के गई, जंप करके गई, कैसे गई? चल के तो गई, उसने मूवमेंट तो किया। तो इस तरीके से जो मूवमेंट होती है उसके लिए हम यूज करते हैं ऑन टू का। इसके बाद आता है आपका अपॉन। अपॉन का मतलब होता है कोई ऐसी चीज जैसे इमीडिएटली आफ्टर डूइंग समथिंग और समथिंग हैपन, मतलब कुछ भी घटित हो जाता है उसके बाद में कुछ चीज़ करना, वो क्या कहलाता है, वहाँ पे हम किसका यूज़ करते हैं, अपॉन का यूज़ करते हैं। जैसे आपको यहाँ एग्जांपल दे रखा है, Sangeeta got married immediately, Sangeeta ने तुरंत शादी कर ली, कब? Up to passing out the college, जैसे ही उसने कॉलेज को पास आउट किया उसने शादी कर ली। इसके बाद आता है आपका इनटू। इनटू क्या शो करता है? इनटू शो करता है मूवमेंट को। अभी मैंने ऑन टू के लिए आपको बताया था, वो तो किसी चीज़ के ऊपर के लिए यूज़ किया जाता है। इनटू होता है जिसे आप कहीं भी खड़े हो और चल के आप रूम के अंदर जा रहे हो, अगर कोई चीज़ ऑलरेडी पड़ी होती है वहाँ पे तब तो हम इनका यूज़ करते हैं, बट अगर आप चल कर जा रहे हो तो it means आप मूवमेंट कर रहे हो, और मूवमेंट करके जब किसी चीज़ के अंदर आप जाओगे तब आप यूज़ करोगे इन टू का। जैसे he went into the room, वो कहाँ गया? कमरे में गया। The cat jumped into a ditch. तो इस तरीके से जब कोई चीज़ मूवमेंट करके किसी दूसरी चीज़ के अंदर जाती है ना, तब हम यूज़ करते हैं इन टू का। इसके बाद आता है आपका बिटवीन और अमंग। जैसे आपके पास कोई भी चीज़ है और दो फ्लावर्स के बीच में रखी हुई है, जब आप ये दो चीज़ों के बीच में रखी हुई है तब हम यूज करते हैं बिटवीन का। अब थोड़ा सा ध्यान से समझना कि जब कोई भी चीज़ दो चीज़ों के बीच में होती है तब यूज होता है बिटवीन का। अगर यही चीज़ चार, पाँच, दस, पंद्रह, बीस चीज़ों के बीच में है तब हम यूज करते हैं इसका अमंग। कि जब कोई भी चीज़ दो चीज़ों के बीच में होती है, चाहे वो पर्सन हो, चाहे वो प्लेस हो, चाहे या थिंग हो, जब वो दो के बीच में होगा तब यूज होगा उसमें बिटवीन का, और अगर वो दो से ज़्यादा के बीच में है तब यूज होता है अमंग का। इसके बाद आता है आपका बाय और विद। अगर आप कहीं जा रहे हो, जैसे आप बाइस्किल वगैरह से जा रहे हो, अगर आप पैदल चल रहे हो तब तो आप ऑन फुट लिखोगे, ठीक है। बट अगर आप किसी भी व्हीकल के साथ जा रहे हो ना, जैसे आप स्कूल जा रहे हो बस से, तो बाय बस लिखोगे। विद का मतलब होता है आपने कोई पोइम लिखी, पेन के साथ लिखी, या आपने किसी को मारा, लकड़ी के साथ मारा, या किसी चोर ने डाकू को, किसी भी डाकू को मारा पुलिस ने, तो अपनी गन के साथ मारा। जब हम औजार का किसी चीज़ का यूज़ करते हैं तब हम लगाते हैं विद, और कहीं आने जाने के लिए यूज़ किया जाता है बाय का। इसके बाद इन फ्रंट ऑफ और बैक आपको पता है इन फ्रंट ऑफ होता है कि सामने जो चीज़ बिल्कुल जस्ट सामने होती है। अबो का मतलब होता है कोई चीज़ जस्ट बिल्कुल ऊपर की तरफ होती है, तब हम यूज करते हैं अबो का। और बिलो मीन्स किसी भी चीज़ के, जैसे आपने कोई पिक्चर रखी है पिलो के नीचे, तो आपने कहाँ रखी है उसको, बिलो the pillow रखी है। It means कोई चीज़ जस्ट किसी चीज़ के नीचे होती है तब हम यूज़ करते हैं बिलो का, और जब जस्ट ऊपर की तरफ होती है तब हम यूज़ करते हैं अबो का। अबो का यूज हम पोजीशन दिखाने के लिए भी करते हैं कि जो मैनेजर है वो मेरे से जस्ट एक ही कदम ऊपर की तरफ है या मैं उससे एक कदम ऊपर हूँ, इस तरीके से अबो और बिलो का यूज होता है। Now we are doing exercise. यहाँ पे आपको मैं साथ साथ बताती हुई चलूंगी। फर्स्ट है she has been teaching in the school, इस स्कूल में तो क्या आएगा इन the school. और यहाँ पे आपको फिक्स टाइम दिया गया है, ये मैंने आपको टेंस में करवाए हुए हैं कि जब आपको यहाँ पे आप in the school on 2015 नहीं लगा सकते, यहाँ पे आपका सिंस ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप सेंटेंस को देखोगे ध्यान से, has been teaching it means ये आपका कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यू टेंस है। नेक्स्ट है he call to you at seven. अब यहाँ पे आपको फिक्स टाइम दिया हुआ है, एट आ गया, मैंने अभी आपको बताया। Mahatma Gandhi was born on second डेट के साथ ऑन आया। एट पोरबंदर फिक्स जगह है गुजरात में, इन गुजरात, गुजरात में पोरबंदर नामक जगह है जहाँ पर गांधी जी का जन्म हुआ। John divided the sweets among all the school children, सारे बच्चों में ऑल the, जब सबके लिए यूज होगा तब अमंग होगा और दो लोगों की बात होगी तब केवल बिटवीन का यूज होगा। About children and their parents went to see the movie, बच्चे और उनके पेरेंट्स कहाँ गए मूवी देखने। Your parents return from Delhi after a week, from means होता है से और आफ्टर मीन्स होता है बाद में, कि तुम्हारे पिताजी दिल्ली से एक हफ्ते के बाद में आएंगे। My uncle and aunt live at Kolkata in West Bengal. It has been raining since yesterday, ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यू टेंस है। Everybody laughed at him. The moon does not shine by its own light. The patient will recover within 3 days. The river Thames flow in London. Next है आपका complete the paragraph with suitable prepositions. Temba was born in a village of Nepal. His parents were very poor. His home was surrounded by all sides with mountains. Like other people who live in hills, Temba too loved trekking. Temba was a Sherpa. The word Sherpa means people for the land of sunshine. Even as a child, Temba loved to stand and gaze at the mighty Sagarmatha. Sagarmatha is the name given to the Nepalese, Nepalese of Mount Everest. He made up his mind to climb the great mountain one day. ये है आपका चैप्टर नंबर 17। प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। Thank you.